हेलो फ्रेंड्स, मैं Ram Verma एक बार फिर आपके साथ एक खूबसूरत संदेश के साथ। सबकॉन्शियस की भाषा कैसे समझें और कैसे प्रयोग करें, जी हाँ, यही होगा आज का टॉपिक। और ये टॉपिक मानवता के लिए, हम सब के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। हमारे फिलोसफर्स की, हमारे योगीज़ की हमेशा ये सर्च रही है कि किस तरह से हम अपने सबकॉन्शियस यानी कि अर्धचेतन मन या अवचेतन मन से बात करें, कैसे अपने अवचेतन मन को समझें, कौन सी भाषा होगी आखिर। अगर आप देखें पिछले सौ सालों का इतिहास तो आप पाएंगे कि माइंड का जो कॉन्सेप्ट है वो हमेशा बदलता रहा है। कई बार एक दशक के बाद, कई बार दो दशकों के बाद, हर बार आप पाएंगे कि नई नई चीज़ें आ रही हैं माइंड के बारे में। और ये टॉपिक और भी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि अब तो मेडिकल साइंस ने भी ये मान लिया है कि जो भी चीज़ हमारी लाइफ में होती है, चाहे वो अच्छी हो या ख़राब, जिन चीज़ों को भी हम अट्रैक्ट कर रहे हैं, चाहे वो हेल्थ हो या फिर हमारी बीमारी, गरीबी हो या अमीरी, खराब रिश्ते हो या बेहतर रिश्ते, ये सारा का सारा बेसिकली डिफाइन होता है हमारे subconscious mind से। इसलिए फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए ज़रूरी है, इसे अंत तक देखिएगा। एक एक सेंटेंस आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि हमें subconscious mind किस तरह से मिलता है। जैसे हमारा जन्म होता है उस वक्त हमें ईश्वर के द्वारा, प्रकृति के द्वारा दो चीज़ें मिलती हैं। एक है हमारा शरीर, जिसको हम सेल्स कहते हैं, ये सेल्यूलर लेवल पर इसकी फॉर्मेशन होती है। और दूसरा है माइंड, यानी कि एक सॉफ्टवेयर कि किस तरह से ये सॉफ्टवेयर हमारी बॉडी को, हमारी सेल्स को चलाएगा। और जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसमें बहुत सारी चीज़ें पहले से इनबिल्ट हमें मिलती हैं। हमारे हाथ कितने लंबे होंगे, हमारी स्किन कैसे होगी, हमारा लीवर कैसे काम करेगा, हमारा ब्लड कैसे फ्लो करेगा, हमारी सांसें कैसे आएंगी, हमारी लंबाई कैसी होगी, हमारे कुछ एक जो बॉडी के बिहेवियर हैं वो किस तरह से काम कर रहे होंगे, ये सॉफ्टवेयर में पहले से इनबिल्ट हमें मिलता है। लेकिन इस सॉफ्टवेयर के साथ साथ हमें एक चीज़ गिफ्ट में मिलती है, और वो है कि हमारे पास कुछ एक्स्ट्रा स्पेस होता है हमारे माइंड में। जैसे जब आप एक कंप्यूटर खरीदते हैं, एक लैपटॉप खरीदते हैं, तो आपके पास एक्स्ट्रा मेमोरी मिलती है। इस मेमोरी में कई बार चीज़ें आप रिकॉर्ड करके रख लेते हैं ताकि वो फ्यूचर में काम आए। एग्जैक्टली इसी तरीके से हमारा माइंड भी काम करता है। जब हम पैदा होते हैं हमें 80 बिलियन न्यूरॉन्स मिलते हैं। आप ये समझिए कि 80 बिलियन स्टोर हाउसेज मिलते हैं जिनमें एक इंटेलिजेंस होती है। ये इंटेलिजेंस क्रिएट करती है हमारी क्रिएटिविटी को, हमारी इंट्यूजन को, हमारी डिसीजन मेकिंग को, बिलीफ बिल्डिंग को, इवन हमारी स्पिरिचुअल जर्नी को भी। और इन 80 बिलियन न्यूरॉन की कैपेसिटी आप जानते हैं?
एक साइकोलॉजिकल सर्वे के अनुसार एक न्यूरॉन की कैपेसिटी है बयासी जीबी। इतना सारा स्पेस हमें मिलता है और बस यहीं से एक मैजिक शुरू होता है कि इस स्पेस में आप जैसे ही पैदा होते हैं चीज़ों को डालना शुरू कर देते हैं, लेकिन अनजान तरीके से। आपको पता ही नहीं होता कि किस तरह से हमें ये चीज़ें डालनी थी, पर हम डालते रहते हैं। कई बार जो चीज़ हमारे माइंड में स्टोर हाउसेज में पड़ जाती है, वहाँ से वो एक इंटेलिजेंस को क्रिएट करके कई बार हमें बीमारी देता है तो कई बार हेल्थ देता है, कई बार हमें गरीबी मिलती है तो कई बार अमीरी मिलती है, कई बार गुस्सा मिलता है तो कई बार कामनेस मिलती है, और कई बार हमें लगता है कि हम विक्टिम हो रहे हैं किसी प्रोग्रामिंग के। याद रखिएगा, ये प्रोग्रामिंग आपके सबकॉन्शियस में हो चुकी है। अगर आप सही तरीके से अपने माइंड को भाषा नहीं देना जानते तो ये प्रोग्रामिंग ऑटोमेटिकली रैंडम वे में होती जा रही है। और आप जानते हैं कि रैंडम तरीके से जो भी प्रोग्रामिंग होगी निश्चित रूप से उसका रिजल्ट भी बेहतर नहीं होगा। हो सकता है कि कुछ एक पैटर्न ठीक-ठाक भी पड़ जाए आपके माइंड में, पर यह सोचिएगा कि अगर आप एक चौराहे पे खड़े हैं और एक क्रूशियल टाइम पर आप एक गलत रास्ता पकड़ लें तो आप कितना दूर जा सकते हैं गलत रास्ते पर और वापस आने में कितना समय लगेगा। बिल्कुल यही हमारे माइंड के साथ होता है। इसलिए जरूरी है कि आप सबकॉन्शियस की भाषा के बारे में जान लें। चलिए सीखते हैं कि सबकॉन्शियस की क्या भाषा है और किस तरह से हम इस भाषा के ऊपर अपना कंट्रोल, अपना नियंत्रण ले सकते हैं, अपने जीवन को बेहतर कर सकते हैं। इसे समझने के लिए सबसे पहले हमें अपने रिसेप्शन को समझना होगा। जी हाँ, जब हम दुनिया में आते हैं तो हमारे पास पांच रिसेप्टर होते हैं, जिन्हें हम इंद्रिय कहते हैं, जिन्हें हम सेंसेस कहते हैं, और इनके द्वारा हम विभिन्न सिग्नल्स को लेते हैं, विभिन्न ट्रिगर्स को लेते हैं। कुछ चीज़ों को हम देखते हैं आंखों से, ये हमारा पहला रिसेप्शन है। कुछ चीज़ों को हम सुनते हैं, कुछ चीज़ों को हम महसूस करते हैं, फील करते हैं, टच करते हैं, कुछ चीज़ों को स्मेल करते हैं और कुछ चीज़ों को टेस्ट करते हैं। और ये सारे के सारे सिग्नल हमारे रिसेप्टर से हमारे सबकॉन्शियस के अंदर जाते हैं। तो आप कहेंगे क्या यही भाषा है? जी नहीं, यहाँ पर एक मैजिक है, यहाँ पर एक कैच है, यहाँ पर आपके लिए समझने लायक चीज़ है। वो ये है कि जो भी चीज़ें आपको मिल रही है आपके आंखों से, कानों से, आपकी फीलिंग से, आपकी टेस्ट से, आपकी, अ, स्मेल से, वो ज्यों की त्यों आपके स्टोर में नहीं जाती। आपका सबकॉन्शियस एक गेम खेलता है कि वो आपके द्वारा ली गई चीज़ों को अपने तरीकों से बदलकर चेंज करने के बाद अपने स्टोर में रखता है। बस यही है सबसे बड़ा कैच और यही है सबसे बड़ा मैजिक। कई बार आप देखेंगे कि कुछ चीज़ों को हम भूल जाते हैं, थोड़ी देर बाद हमें याद ही नहीं रहती। कुछ चीज़ों को हम मीनिंग बदल कर लेते हैं, कुछ चीज़ों को हम जो भी बिलीव करते हैं पहले से उनको वैसा ही ले लेते हैं।
और इस तरह से आप अपने माइंड में जिन चीज़ों को भी रखते हैं वो वो चीज़ें नहीं होती जो आप देखते हैं, जो आप सुनते हैं, जो आप महसूस करते हैं, जो आप टेस्ट करते हैं, जो आप स्मेल करते हैं, ये कुछ और होता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपके साथ एक छोटा सा गेम खेलता हूं। मैं आपको एक शब्द देता हूं, यह शब्द आपके कान में एक ध्वनि के रूप में जाएगा, तो ये ध्वनि ही तो आपके माइंड में जानी चाहिए। पर मैं देखता हूं ये ध्वनि आपके लिए क्या करेगी। अगर मैं कहता हूं बर्गर, जैसे ही मैंने बर्गर को बोला, आपको लगता नहीं कि आपके पास एक पिक्चर भी बन चुकी है? मैंने तो ध्वनि दी थी, फिर माइंड ने अपनी भाषा में कन्वर्ट करके इसे विजुअल्स में क्यों डाल दिया है? और इतना ही नहीं, अगर आप इसे क्लोजली देखें तो अब आपको इसके कलर भी दिखाई दे रहे होंगे। कलर के साथ साथ आपकी हो सकता है फीलिंग भी बदल गई हो। अगर आप बर्गर लाइक करते हैं तो आपकी फीलिंग बदल गई होगी, यानी कि आपको खाने का मन भी कर रहा होगा। कभी आपने सोचा कि हर रोज कितने ट्रिगर आपको मिलते हैं आंखों से, कानों से, और उन ट्रिगर्स को आपका subconscious mind अपनी भाषा के तहत, अपनी भाषा के द्वारा आपके स्टोर में डाल रहा है? और ये जो इम्प्रिंट आपके सबकॉन्शियस के अंदर बनते जा रहे हैं, यही तो डिसाइड कर रहे हैं कि आपका बिहेवियर कैसा होगा, आपकी सक्सेस आपको मिलेगी या फिर फेलियर मिलेंगे, आपको गुस्सा आएगा कि आप शांत रहेंगे, आप डिप्रेस्ड रहेंगे कि डिलाइटफुल रहेंगे, आप अमीर रहेंगे या आप गरीबी के पैटर्न के शिकार हो जाएंगे। इसलिए ज़रूरी है कि आप माइंड की भाषा को अब समझना शुरू करें। पहला रूल है माइंड की भाषा को समझने का फ्रेंड्स, कि आप अपने माइंड को इतना समय और इतनी लिबर्टी ना दें, इतनी स्वतंत्रता ना दें कि वो आपके द्वारा लिए गए ट्रिगर को, आपके द्वारा ली गई इंफॉर्मेशन को बदलने की जरूरत करे। है ना कमाल की बात? बस इतना सा आपको करना है। अब आपका सवाल होगा, क्या ये पॉसिबल है? मेरा जवाब होगा हाँ। मैं एक NLP subconscious reimprinting wellness coach होने के नाते लोगों को हर रोज यही तो सिखाता हूं कि किस तरह से वो अपने सबकॉन्शियस को वो भाषा दें जिस भाषा के द्वारा आपका subconscious mind आपको डिजायर्ड रिजल्ट्स दे। इसके लिए आपको क्या करना होगा? इसे अचीव करने के लिए आपको अपने माइंड को इस तरह से प्रोग्राम करना होगा कि वो आपके द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन को ना तो डिलीट करे और ना ही वो बदले, यानी कि जो इंफॉर्मेशन आप दे रहे हैं उस इंफॉर्मेशन को वो रखे। लेकिन कई बार हमें क्या होता है कि हम जो इंफॉर्मेशन रात भर देते हैं अपने माइंड को, सुबह भूल जाते हैं। शायद यही तो रीज़न है कि हमारे बच्चे रात भर पढ़ते हैं और वो सुबह उठकर जब एग्जाम में जाते हैं तो सब कुछ भूल जाते हैं। लेकिन आज मैं आपके साथ एक सीक्रेट शेयर कर रहा हूं। सीक्रेट ये है कि जब भी आपके स्ट्रॉन्ग विजुअल्स होंगे और वो स्ट्रॉन्ग विजुअल्स आप अपने साथ एसोसिएट करके किसी साउंड के साथ, फीलिंग के साथ जोड़ेंगे, तो अब आपका माइंड कभी भी इसे डिलीट नहीं करेगा, डिस्टोर्ट नहीं करेगा और ना ही इसको गायब होने देगा। यानी कि यह है आपके माइंड की भाषा। जिस इंफॉर्मेशन को भी आप अपने सबकॉन्शियस तक पहुंचाना चाहते हैं उसमें आपके पास खूबसूरत विजुअल्स होने चाहिए। और विजुअल्स की खास बात क्या होनी चाहिए कि वो जितने लाइव हों, जितने वो मूविंग हो, थ्री डायमेंशनल्स हो, पैनोरमिक हो, क्लोजली आपको विजिबल हो, उतना ही वो काम करेंगे। और उन विजुअल्स को डालते हुए एक बात और भी ध्यान रखिएगा कि आप उनमें कोई साउंड भी डालें, वो साउंड आपके लिए बहुत अट्रैक्टिव होनी चाहिए। इसीलिए आपको बहुत सारी बातें वो याद रहती हैं जो विशेष रूप से कही गई थी। जब लोग चिल्लाए थे या किसी ने आपको प्यार से विस्पर किया था, वो सारी बातें आपको याद हैं। क्यों? क्योंकि ये विशेष रूप से बोले गए शब्द या टोनैलिटी थी। इसलिए आप इन विजुअल्स के साथ खूबसूरत सी टोनैलिटी को, खूबसूरत से शब्दों को भी जोड़िए। और जैसे आप इसको प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आप इन विजुअल्स में खोते जा रहे हैं। जैसे ही आपको लगे कि आप इन विजुअल्स में खो रहे हैं तो ये वो मोमेंट है कि जब आपके न्यूरॉन्स इस फीलिंग को अनुभव कर रहे होंगे और अब आपकी भाषा पूरी हो चुकी है। बस इतना सा ध्यान रखना है कि जो भी आप अपने माइंड के अंदर प्रतिस्थापित यानी कि इम्प्लांट करना चाहते हैं, उसके विजुअल्स की क्वालिटी को बेहतर करें, उसकी ऑडियो की क्वालिटी को बेहतर करें और उसको एक फीलिंग के रूप में अनुभव भी करें। यह है आज की खास बात। आप कहेंगे एग्जाम्पल क्या होगा? मान लेते हैं आप एक घर के लिए अपने माइंड को परिभाषित करना चाहते हैं। आपको एक अच्छा मकान चाहिए जहां पर आप रहना चाहते हैं और आपको इस घर में रहने के लिए मैक्सिमम फोकस बना रहे आपका, आपके एफर्ट होते रहें, लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपके लिए काम करें। तो कैसे परिभाषित करें इसको, कैसे भाषा दें इसको? चलिए मैं आपके साथ एक छोटी सी एक्सरसाइज करता हूं। मान लेते हैं आप एक घर की कल्पना कर रहे हैं, एक मकान की कल्पना कर रहे हैं, तो सोचिए कि इसकी दीवारों का कलर क्या होगा, इसका दरवाज़ा कैसे खुलेगा, दरवाजे का कलर कैसे होगा, जब आप इसे खोलेंगे तो ये अंदर की तरफ खुलेगा कि बाहर की तरफ, इसकी आवाज़ कैसी होगी, जैसे आप अंदर जाएंगे तो वहाँ ड्राइंग रूम कैसा होगा, ड्राइंग रूम में सोफ़ा कहाँ पर होगा, वहाँ पर डाइनिंग टेबल कहाँ होगी, चेयर्स कहाँ होंगी, किचन कहाँ होंगी, आपका बेडरूम कैसा होगा, आपका बाथरूम कैसा होगा, वहाँ पर अगर कुछ और चीज़ें हैं तो वो कैसी होंगी, लॉन कैसा होगा, अगर आप ऊपर रूफ पर जाएंगे तो वहाँ से आपका लुक कैसा आ रहा होगा, जब लोग इस घर को देखने आएंगे तो आप उनके मुंह से किन-किन शब्दों को सुनना चाहते हैं, आपकी फीलिंग कैसी होगी, जब आप इस घर में रह रहे होंगे तो आप कैसा फील करेंगे, यहाँ की खुशबू कैसी होगी। जैसे ही आप इन सब चीज़ों के साथ एसोसिएट करेंगे तो अब आपका माइंड बाकी चीज़ों को डिलीट कर देगा जो बेकार की चीज़ें हैं, और वो इस इंफॉर्मेशन को पूरी तरह से आपके न्यूरॉन में प्रतिस्थापित कर देगा। इस तरह से आप अपने सबकॉन्शियस को एक नई भाषा देकर अपने गोल को अचीव भी कर सकते हैं। ये रही आज की वीडियो, आशा है कि आपको पसंद आई होगी।
अगर हाँ तो इसे शेयर भी करिएगा। मुझे अपने कमेंट भेजते रहिएगा ताकि मैं आपके लिए बहुत सारी मीनिंगफुल वीडियोज़ को अपलोड करता रहूँ। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ, आपको नई नई वीडियो समय से मिलती रहे इसके लिए बेल आइकन जरूर ऑन कर लीजिएगा। Thank you very much, keep enjoying. और अब आप अपने सबकॉन्शियस को नई भाषा के साथ परिभाषित करना शुरू करें। धन्यवाद।